Hello everyone, ITI Bharat Skills YouTube channel दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हमारी क्लास होगी ITI Fitter 1st year वालों की क्लास है और जिनका एग्ज़ाम 2023 यानी कि 10 जुलाई से स्टार्ट होने वाले हैं, अगस्त तक आपके एग्ज़ाम चलेंगे। तो दोस्तों आज जो हमारा सेकंड सेमेस्टर के जो क्वेश्चन स्टार्ट कर दिए गए और फर्स्ट सेमेस्टर के अगर क्वेश्चन अगर नहीं देखेंगे तो उसका जो प्लेलिस्ट बना हुआ है ITI Fitter 1st year के नाम से, तो आप वहाँ जाकर उन क्लासेस को अच्छे से विधिवत तरीके से देख लीजिए। तो दोस्तों अभी एग्ज़ाम से पहले आप जितनी भी प्रैक्टिस कर लेंगे वो आपकी एग्ज़ाम में बहुत ही यूज़फुल होगा, इसलिए आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ एग्ज़ाम से पहले आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेंगे उतना आपको सीबीटी एग्ज़ाम में उतना स्कोर बढ़ जाएगा। तो आशा करता हूँ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप पर, व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करेंगे। अगर दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को क्या करना, ऑल पर प्रेस करना, जिससे कि नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच सके। तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर शेयर करें और देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन आपका फर्स्ट दिया गया है। देखो यहाँ पर यहाँ दिया गया कि रीमर में एक्स के रूप में चिन्हित कोण का नाम क्या है। तो यहाँ देख सकते हैं एक्स के जो चिन्हित जो भाग दिया गया है इसका आपको नाम बताना। तो देख सकते हैं ऑप्शन से आपकी स्क्रीन पर दिए गए, तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो जल्दी से कमेंट करें सभी साथी इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer होगा, यानी हम इसको क्या बोलते हैं, हेलिक्स कोण बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, हेलिक्स कोण बोलते हैं। ठीक है, इसको अच्छे से याद कर लेना। एग्जाम में जो डायग्राम संबंधी क्वेश्चन आपके बहुत अधिक पूछे पूछे जाते हैं, इसलिए आप अच्छे से याद जरूर कर लें। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन को देखिएगा और आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट। इसमें दिया गया है कि ड्रिल किए गए छेद को फिनिशिंग करने के लिए की गई प्रक्रिया का नाम क्या है। कहने का मतलब है जो ड्रिल करते हैं उसके बाद छेद को फिनिश करने के लिए प्रक्रिया की जाती है उसका आपको नाम बताना। तो देख सकते हैं आपके सामने चार ऑप्शन से दिए गए, सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर होगा, यानी हम क्या बोल रहे हैं, रीमिंग जो होगा इसका राइट आंसर, रीमिंग इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया है, क्वेश्चन को समझिएगा। क्वेश्चन में दिया क्यों हैंड रीमर के दांतों में असमान अंतराल होता है। जो हैंड रीमर होता है उसमें जो दांत होते हैं उसमें असमान अंतराल क्यों होता है, मतलब एक जैसा क्यों नहीं होता, तो कोई छोटा होता है कोई बड़ा होता, तो इसके बारे में पूछा गया। तो देख सकते हैं आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, तो इसका कारण बताना कौन सा होगा चार ऑप्शन में से, सभी बताएंगे राइट आंसर। जितने भी वीडियो स्टूडेंट देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, यानी हमारा क्या आएगा, चैटरिंग कम करें, यानी चैटरिंग को कम करने के लिए क्या करते हैं, जो रीमर में जो हैंड रीमर होता है उसमें दांतें असमान अंतराल में होते हैं, चैटरिंग कम करने के लिए। ठीक है, option number A is right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया, क्वेश्चन को समझिएगा। क्वेश्चन में दिया गया ट्विस्ट ड्रिलिंग में क्लियरेंस एंगल का उद्देश्य क्या है। जो ट्विस्ट ड्रिल जो ड्रिल रहती है उसमें क्लियरेंस जो रहता है उसका एंगल किस कारण होता है, इसके बारे में पूछा गया था। देख सकते हैं आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना होगा इसमें से राइट आंसर कमेंट करके। तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो जल्दी से कमेंट करें सभी साथी, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer होगा, यानी हमारा क्या हुआ, ड्रिल के किनारों के घर्षण को रोकें, इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया, इसमें दिया गया जो रिवरिंग के लिए जो काउंटर सिंकिंग का कोण है तो कितना होता है कोण जो होता है रिवरिंग के लिए काउंटर सिंकिंग का कोण क्या है, तो बताएं। इसमें दे सकते हैं आप चार ऑप्शन से दिए, पचहत्तर डिग्री दिया गया, ऑप्शन बी हमारा दिया गया अस्सी डिग्री दिया गया, ऑप्शन सी हमारा दिया गया नाइन्टी डिग्री दिया गया, ऑप्शन डी हमारा एक सौ बीस डिग्री दिया। आपको बताना है इसमें राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर जल्दी से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। कितना डिग्री का होना चाहिए, पचहत्तर डिग्री का इसका राइट आंसर होगा। और आपकी एग्जाम के लिए क्या है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन को देखिएगा। इसमें दिया गया ड्रिलिंग करते समय ड्रिल के ओवर हीट होने का कारण क्या, मतलब अगर हम ड्रिल कर रहे हैं और ड्रिल करते समय अगर ड्रिल के ओवर हीट होने का कारण क्या, ये पूछा गया। तो देख सकते हैं आपको सामने चार कारण दिए गए, तो वो कौन सा सही कारण होगा वो आपको बताना है। तो कमेंट करके जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer होगा, यानी हमारा क्या होगा, क्लियरेंस एंगल सही नहीं है। मतलब कि जो क्लियरेंस जो एंगल होता है वो सही नहीं होने के कारण क्या होता है, ड्रिल के ओवर हीट होने का कारण होता है। Option number C is right answer है, अच्छे से याद कर लेना इसको, ठीक है। अगले क्वेश्चन चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेवन नंबर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन में दिया दी गई गहराई के लिए छिद्र को बड़ा करने के लिए ऑपरेशन का नाम क्या है। जैसे कि कोई गहराई है उसके छिद्र को बड़ा करने के लिए जो ऑपरेशन करते हैं उसका आपको नाम बताना है। तो देख सकते हैं आपके सामने चार ऑपरेशन दिए गए हैं, आपको बताना है इसका राइट आंसर कमेंट करके। तो सभी बताएं इसका राइट आंसर चार ऑप्शन में से कौन सा होगा। जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करें, क्योंकि आपका एग्जाम बहुत नज़दीक है, आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए बेटर होगा। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer होगा, यानी हमारा क्या काउंटर बोरिंग जो होगा इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा, काउंटर बोरिंग इसका करेक्ट आंसर होगा। अच्छे से याद कर लेना, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अगले क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा एट नंबर का।
एक मिनट, हाँ ये इसमें दिया गया है कि यदि ड्रिल का क्लियरेंस कोण अधिक है तो क्या होगा। मतलब कोई ड्रिल जो ड्रिल रहता है उसका अगर क्लियरेंस जो क्लियरेंस जो कोण होता है अगर अधिक होगा तो क्या होगा। देख सकते हैं आपके सामने स्क्रीन पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। जल्दी से अच्छे से पढ़ें और उसका राइट आंसर कमेंट करें, गेस करके बताएं कौन सा राइट आंसर होगा। मैं उसके बाद आपको आंसर बताता ही हूँ, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer होगा, यानी हमारा क्या हुआ, कटिंग एज कमज़ोर हो जाएगा। क्या हुआ, कटिंग जो एज है वो कमज़ोर हो जाएगा। Option number C is right answer होगा। अगला क्वेश्चन हमारा नाइन नंबर देखिएगा, इसमें दिया गया है कि यदि ड्रिलिंग के दौरान जो स्पिंडल होता है, स्पिंडल होता है कि केंद्र से बाहर चल रहा हो वो क्या होगा। तो इसमें से चार ऑप्शन होंगे, तो आपको बताना होगा इसमें से राइट आंसर, मतलब ड्रिल टूट जाएगा, ड्रिल अधिक गर्म हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा ड्रिल रफ होल बनाते हैं, ऑप्शन डी हमारा दिया गया अधिक आकार के छेद बन जाते हैं। तो इसमें से राइट कौन सा होगा ये आपको बताना। सभी साथी कमेंट करेंगे जल्दी से, जल्दी से बताएं सभी साथी इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer होगा, यानी कि हमारा क्या होगा, अधिक आकार के छेद बन जाते हैं। Option number D is right answer होगा। अगले क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, डायग्राम संबंधी। तो इसमें दिया गया थ्रेड के एक्स के रूप में जो चिन्हित तत्व का नाम बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर एक्स के रूप में जो चिन्हित जो भाग दिया गया इसका आपको नाम कमेंट करना है। तो सभी साथी बताएंगे इसमें से चार ऑप्शन से कौन सा रूट होगा, लीड होगा, पिच होगा या फ्लैंक होगा। ना इसका राइट आंसर सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा टेन नंबर का सी उनका राइट आंसर होगा, यानी पिच इसका करेक्ट आंसर होगा। अच्छे से याद कर लेना क्या बोलते हैं इसको, जो एक्स से जो चिन्हित भाग है ना इसको बोलते हैं पिच। ठीक है, अगले क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, क्वेश्चन को देखिए। क्वेश्चन में दिया गया है कि एक ग्राइंडिंग व्हील जिसका विनिर्देश अगर आपको सामने दिया गया बत्तीस A four six H eight B, तो इसमें जो ए क्या दर्शाता है, जो ए है ये किसको दर्शाएगा, इसके बारे में पूछा गया। तो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर जल्दी से बताएं, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करेंगे। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer होगा, यानी हमारा क्या होगा, अपघर्षक का प्रकार को दर्शाता है। जो ए होता है वो किसको दर्शाता है, अपघर्षक का प्रकार को दर्शाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा, इसमें दिया है कॉन्स जो होता है कॉन्सेंट्रिक, मतलब क्या होता है कॉन्सेंट्रिक चलने के लिए नए ग्राइंडिंग व्हील को लगाने के बाद क्या करना चाहिए। तो क्या करेंगे देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया ट्यूरिंग करेंगे, ऑप्शन बी हमारा ग्लेजिंग है, लोडिंग है और ड्रेसिंग है। तो इसमें से करेक्ट कौन सा आपको बताना। तो सभी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number A is right answer होगा, यानी हमारा क्या हुआ, ट्यूरिंग इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए अच्छे से याद कर लेना। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया ब्लास्ट फर्नेस से प्राप्त उत्पाद क्या है। जो ब्लास्ट फर्नेस होता है उससे जो प्राप्त उत्पाद जो होता है उसका आपको प्रोडक्ट का नाम बताना। तो बताएं इसमें से कौन सा होगा सही से, सभी कमेंट करेंगे। पिग आयरन होगा या कास्ट आयरन होगा या रॉट आयरन या नरम लोहा। तो बताएं इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा, सभी कमेंट करेंगे। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number A is right answer होगा, यानी हमारा पिग आयरन इसका राइट आंसर होगा। अच्छे से याद कर लेना, आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगले क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा चौदह नंबर क्वेश्चन में देखिए, इसमें पूछा मैग्नेट और बॉल बेयरिंग कटिंग टूल के निर्माण के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है, मतलब किस धातु का उपयोग करेंगे ये आपसे पूछा गया है। यहाँ देखिए कोबाल्ट दिया गया, कैडमियम दिया गया, वेनेडियम दिया गया और मोलिब्डेनम दिया गया। तो बताया इसमें से कौन सा सही होगा ये आपको बताना और आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो सभी साथी बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी साथी राइट आंसर कमेंट करेंगे और वीडियो को ज़रूर शेयर करें, अन्य छात्रों को भी इस वीडियो का लाभ हो सके। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer होगा, यानी हमारा क्या कोबाल्ट जो होती है धातु हमें प्राप्त होती है। Option number A is right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों दिया गया और इसमें दिया गया जो पायराइट्स अयस्क में कितना तांबा होता है, जो पायराइट्स अयस्क होता है उसमें तांबे की मात्रा कितनी होती है ये पूछा गया। तो देख सकते हैं आपके सामने इसका दिया गया मात्रा का मान, तो आपको बताना सही मान कौन सा होगा। कमेंट करें सभी साथी, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देखा सभी कमेंट किया करें, ठीक है। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer होगा, यानी हमारा क्या हुआ 0.32 इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन चलते हैं। अगले क्वेश्चन को देखिए, इसमें दिया गया कौन सी धातु कई प्रकार के अम्लों के लिए प्रतिरोधी है, मतलब कौन सी वो धातु है जो अम्लों के प्रकार के लिए क्या है प्रतिरोधी, इसका नाम बताना। जैसे यहाँ दिया गया टिन दिया गया, निकल दिया गया, लीड दिया गया और क्रोमियम दिया गया। इसमें से राइट कौन सा होगा ये आपको कमेंट करना। तो सभी कमेंट करें, जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर, और आपके एग्जाम के लिए क्या है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा सभी साथी। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer, यानी लीड जो हमारा है ये क्या है वो अम्लों के लिए प्रतिरोधी। Option number C is right answer है, लीड इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन चलते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है टेलीस्कोप गेज का उपयोग क्या है। जो टेलीस्कोपिक जो होता है गेज होता है उसका उपयोग क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, तो इसका राइट आंसर कमेंट करें, इसका उपयोग क्या है ये पूछा गया। देख सकते हैं आपको सामने चार ऑप्शन दिए गए और सही गेस करके बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer, यानी हमारा क्या हुआ, छेद स्लॉट के आकार को मापने में हम टेलीस्कोपिक गेज का उपयोग करते हैं। Option number D is right answer है। अच्छा क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ दिया गया, देखिए यहाँ पर सतह के पास टूटे हुए स्टैंड को निकालने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है। जो सतह के पास अगर आपका टूटा हुआ स्टैंड है उसको निकालने के लिए हम कौन सी विधि का यूज़ करेंगे, इसके बारे में पूछा गया है। देख सकते हैं यहाँ पर एजी आउट विधि दिया गया, ड्रिल होल बनाना दिया गया है, और यहाँ पर दिया जो प्रिक पंच विधि दिया गया और वर्गाकार टेपर पंच का उपयोग दिया गया। इसमें से आपको कमेंट करना है कि राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी उनका करेक्ट आंसर हो, यानी हम किसका उपयोग करेंगे इसमें, जो होता है प्रिंक पंच विधि का यूज़ करेंगे। Option number C is right answer होगा। अगले क्वेश्चन के अंदर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 19 नंबर आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें दिया काउंटर सिंक हेड स्क्रू का कोण कितना होता है, तो इसके बारे में पूछा गया। तो देख सकते हैं कितना कोण होगा, 60 डिग्री होगा, 90 डिग्री होगा या 105 डिग्री होगा, 120 डिग्री होगा। इसमें से आपको सही बताना है कौन सा होगा। तो कमेंट करें सभी साथी, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देखें सभी कमेंट करें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number B is right answer हो, यानी कितने डिग्री का कोण होगा, 90 डिग्री का कोण होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा, 90 डिग्री इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है। ये डायग्राम संबंधी क्वेश्चन है। इसमें दिया गया है ड्रिल बिट में एक्स के द्वारा चिन्हित किया गया कोण का नाम क्या है। तो यहाँ देख सकते हैं जो ड्रिल बिट है उसके द्वारा कोण अंकित किया गया है। देख सकते हैं यहाँ पर ये आपके सामने कोण दिया गया, इसको आपका ये वाला कोण आपको पूछा गया। तो देख सकते हैं आपके सामने चार ऑप्शन थे, छेनी का कोण बोलेंगे, रेक का कोण बोलेंगे, बिंदु का कोण बोलेंगे, या जो होता है लिप क्लियरेंस कोण बोलेंगे। तो इसमें से कौन सा होगा ये आपको सही से गेस करके बताना राइट आंसर। तो जल्दी से कमेंट करें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer होगा, यानी हमारा क्या हुआ, लिप क्लियरेंस कोण इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, 21 नंबर देखिएगा। यहाँ पूछा गया है कि ड्रिल बिट में हेलिक्स कोण किस कोण से निर्धारित होता है। जो ड्रिल बिट में जो हेलिक्स कोण होता है वो किस कोण से निर्धारित होता है, इसके बारे में पूछा गया। देख सकते हैं बिंदु कोण, रेक कोण, चीजल कोण या क्लियरेंस कोण, तो किसके कारण होता है ये आपको कमेंट करना। तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। चार ऑप्शन से जल्दी से कमेंट करें सभी साथी।
तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer है, यानी हमारा जो होता है रेक कोण इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा, रेक कोण इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें दिया गया रीमर का उपयोग क्या है। जो रीमर होता है इसका आपने एग्जाम में क्या कहते हैं अपने आइडिया में देखा होगा रीमर, तो रीमर का क्या उपयोग करते हैं इसके बारे में पूछा गया। देख सकते हैं छेद करने में, एक छेद को बढ़ाव करने में और छेद में थ्रेडिंग करना। ऑप्शन डी हमारा दिया गया है ड्रिल किए गए छेद के सही आकार की फिनिशिंग करना। तो इसमें से कौन सा राइट है ये आपको बताना है। तो कमेंट करें सभी साथी जल्दी से, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट किया करें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer हो, यानी हमारा क्या होगा, ड्रिल किए गए छेद के सही आकार की फिनिशिंग करना इसका राइट आंसर है, यानी option number D is right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, इसमें दिया है टाइप एंड ट्विस्ट ड्रिल का उद्देश्य क्या है। तो उद्देश्य पूछा गया टाइप एंड ट्विस्ट ड्रिल का उपयोग। तो देख सकते हैं आपके सामने चार उद्देश्य दिए गए, आपको सही उद्देश्य कौन सा वो गेस करके बताना। तो जल्दी से कमेंट करें सभी साथ इसका राइट आंसर कौन सा होना चाहिए। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, यानी हमारा कौन सा होगा, सामान्य निम्न कार्बन स्टील के लिए उपयोग किया जाता है। तो option number D is right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, 24 नंबर क्वेश्चन पे आ चुका हूँ। इसमें दिया कौन से रीमर में लंबा टेपर लीड होगा। तो ऐसा कौन सा जो रीमर है जिसमें क्या होता है, जो टेपर होता है वो टेपर लीड लंबा होता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर चार रीमर्स दिए गए, इसमें हैंड रीमर, सॉकेट रीमर और मशीन रीमर और हेलिकल फ्लूट रीमर। इसमें से सही कौन सा ये आपको बताना है। तो कमेंट करें सभी साथी इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number B is right answer होगा, यानी हमारा क्या होगा यहाँ पर सॉकेट रीमर इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 25 नंबर को देखिए, इसमें दिएगा पायलट के साथ हैंड रीमर में पायलट का कार्य क्या है। जो पायलट के साथ हैंड रीमर में पायलट का कार्य क्या है। तो देख सकते हैं यहाँ पर चार कार्य दिए गए हैं, अच्छे से पढ़िए, इनमें से आंसर कमेंट करके बताइए कौन सा सही होगा। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा ही कि कौन सा राइट आंसर होगा, तो कमेंट करें सभी साथी जल्दी से। तो जो भी साथी हमारा 25 नंबर का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उनका राइट आंसर होगा, यानी हमारा क्या होगा यहाँ पर रीमर को री जो मतलब रीमर को रीमड होने वाले होल के साथ क्या कहते हैं कॉन्स सॉरी कॉन्सेंट्रिक करने के लिए। एक बार रिपीट कर देता हूँ, रीमर को रीमड होने वाले होल के साथ कॉन्सेंट्रिक करने के लिए इसका राइट आंसर होगा, option number D is right answer होगा। थोड़ा एडजस्ट कर लेना। अगले क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन में दिया गया ड्रिल के बिंदु कोण को कौन तय करता है। जो ड्रिल के बिंदु कोण को कौन तय करेगा, देख सकते हैं यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, ड्रिल मटेरियल, जॉब मटेरियल, काटने की गति या ड्रिल का साइज। तो इसमें से कौन सा जो तय करेगा ये आपको सही कमेंट करना है। तो सभी साथी बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer होगा, यानी हमारा क्या होगा यहाँ पर जॉब मटेरियल तय करता है। क्या कहता है, जॉब मटेरियल इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा, क्वेश्चन में दिया गया है कि 10 मिलीमीटर के छेद की रीमर रीमिंग सॉरी दोस्तों रीमिंग करने के लिए ड्रिल आकार क्या होगा। अगर अंडर साइज अगर आपका 0.2 मिलीमीटर और ओवर साइज आपका 0.05 मिलीमीटर दिया गया है, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, यानी 9.75 mm इसका करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों एग्जाम में ज़्यादा आपके न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाते हैं, इसलिए आप इसका आंसर याद कर लें, ठीक है। कभी अगर आ गया तो ठीक है, नहीं तो न्यूमेरिकल बहुत कम पूछे जाते हैं। अगले क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन में दोस्तों दिया गया इस टूल का नाम क्या है। जैसे कि आपको सामने एक टूल दिया गया है, इसका आपको नाम कमेंट करके बताना। अगर आपने आईटीआई में देखा है तो इसको आसानी से कमेंट करके बता सकते हैं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी साथी कमेंट करें इसका राइट आंसर जल्दी से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer होगा, यानी हमारा इसका क्या बोलते हैं, स्टार व्हील्स ड्रेसर बोलते हैं। क्या, स्टार व्हील्स ड्रेसर इसको बोलते हैं, जो हमारा चित्र में दिया गया है, ठीक है। इसको अच्छे से याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें दिया गया है कौन सा जो होता है ग्राइंडिंग व्हील में क्या होता है बॉन्ड की ताकत को इंगित करता है, तो वो कौन सा है। तो इसमें देखते हैं ग्रिड है और ग्रेड है, संरचना या ग्रेन का आकार, इसमें से राइट कौन सा ये आपको कमेंट करना। तो जल्दी से कमेंट करना इसका राइट आंसर। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer होगा, यानी हमारा ग्रेड इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलता है। तो क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन में दिया उस दोष का क्या नाम है अगर ग्राइंडिंग व्हील की सतह चिकनी और चमकदार हो जाए, तो उस दोष का आपको नाम कमेंट करके बताना। देख सकते हैं चार दिए गए दोष, इसमें से सही दोष कौन सा है ये कमेंट करना। तो कमेंट करें जल्दी से, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। अगर चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करना, जिससे नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच सके। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number is right answer होगा, यानी हमारा क्या होगा ग्लेजिंग इसका करेक्ट आंसर होगा, ग्लेजिंग इज राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है, क्वेश्चन को अच्छे से देखिए। क्वेश्चन में दिया है क्यों कृषि उपकरण रॉट आयरन से बनते हैं। जो कृषि उपकरण होते हैं वो रॉट आयरन से क्यों बनाए जाते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट करना है। अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो आप आसानी से इसका राइट आंसर बता सकते हैं।
तो कमेंट करें, अगर आईटीआई में अगर आपको समझा तो भी आप बता सकते हैं। जल्दी बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer होगा, यानी क्या जंग प्रतिरोधी, मतलब जंग प्रतिरोधी होने के कारण रॉट आयरन के बनाए जाते हैं। ठीक है, option number D is right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर आपका स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें दिया गया ब्लास्ट फर्नेस एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या बताना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक्स से चिन्हित जो भाग दिया गया इसका आपको नाम कमेंट करना है, इसको क्या बोलते हैं। तो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर जल्दी से। चार ऑप्शन में से कौन सा होगा? तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer होगा, यानी क्या बोले टू ईयर्स मानना, टू ईयर्स इसका राइट आंसर, इसको हम बोलते हैं टू ईयर्स इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों दिया है, देखिए यहाँ पर इसमें दिया कास्ट आयरन एलॉय में कार्बन जो कंटेंट की रेंज क्या होती है। जो कास्ट आयरन रहती है उसमें एलॉय में कार्बन कंटेंट की रेंज कितनी होती है, मतलब उसका मान कितना होता है, इसके बारे में पूछा गया। देख सकते हैं आपके सामने चार मान वैल्यू दी गई, तो इसमें से राइट कौन सी हुई ये आपको बताना। कमेंट करें सभी साथी। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer, यानी कितनी दो से चार प्रतिशत तक होती है। ठीक है, option number A is right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर दिया गया वर्नियर माइक्रोमीटर में एक्स के रूप में चिन्हित जो भाग का नाम बताना। देख सकते हैं यहाँ पर एक्स जो चिन्हित जो भाग दिए गए इसका आपको नाम कमेंट करके बताना इसको क्या बोलते हैं। तो कमेंट करें सभी साथी। अगर आपने आईटीआई में अगर इस चीज़ मतलब जो भी आपका सामने ये वर्नियर माइक्रोमीटर अगर आपने यूज़ किया तो उसका आप नाम आसानी से बता सकते हैं। तो जल्दी से कमेंट करें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर चौंतीस का हमारा सी इज राइट आंसर होगा, यानी हम इसको क्या बोलते हैं थिम्बल इसका राइट आंसर होता है। तो दोस्तों अगर आप आईटीआई में अगर पढ़ रहे हैं तो हर टूल का जो पार्ट्स होते हैं उनका नाम याद होना चाहिए, नहीं आते हैं तो अपने जो आपके टीचर रहते हैं उनसे आप ज़रूर पूछा करें। ठीक है, अगले क्वेश्चन चलता है। तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ गया। क्वेश्चन पूछा जाएगा टूटे हुए स्टैंड को हटाने की विधि क्या है। जो टूटा हुआ हैंड होता है उसको हटाने वाली विधि आपके सामने दिए गए, इस आपको विधि का नाम कमेंट करके बताना ये विधि कौन सी है। तो कमेंट करें सभी साथी, पैंतीस नंबर का कौन सा राइट आंसर होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number B is right answer होगा, यानी हम इस विधि को क्या बोलते हैं प्रिक पंच विधि बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रिक पंच विधि कहते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको एग्जाम के लिए, तो इसे अच्छे से याद कर लेना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों आ चुका है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक ड्रिल किए गए छेद के अंत को बेवलिंग का कार्य क्या है। तो जो बेवलिंग होता है उसका वर्क क्या है, इसका बारे में पूछा गया। देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने चार वर्क दिए गए, इसमें से राइट वर्क बताना कौन सा हुआ। तो कमेंट करें सभी साथी, जितने भी स्टूडेंट वीडियो देखे सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर।
तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer होगा, यानी हमारा क्या होगा, काउंटर सिंकिंग इसका करेक्ट आंसर होगा। अच्छे से याद कर लेना, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों, क्वेश्चन में दिया गया यदि क्लियरेंस कोण गलत है तो क्या प्रभाव होगा। अगर कोई क्लियरेंस जो कोण होता है, एंगल होता है, अगर वो गलत है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इसके बारे में पूछा गया। देख सकते हैं आपके सामने चार इफेक्ट दिए गए, इसका सही इफेक्ट कौन सा बताएं राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number B is right answer, यानी ओवर हीट ड्रिलिंग इसका राइट आंसर होगा। Option number B is right answer. अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर आ चुका है। स्क्रीन में देखिए, इसमें दिया गया एक्स के रूप में चिन्ह जो भाग है आपको इसका नाम बताना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर कोण बना हुआ है एक्स के रूप में चिन्हित जो भाग में, उसका आपको नाम बताना है। तो जल्दी से कमेंट करें इस भाग को क्या बोलते हैं। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करके आएंगे option number D is right answer. इसको बोलते हैं ऋणात्मक शैंक कोण बोलते हैं, ऋणात्मक, सॉरी यहाँ पर एक बार रिपीट करता हूँ, ऋणात्मक रेख कोण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऋणात्मक रेख कोण, ठीक है सर। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में दिया गया कि आंतरिक मैट्रिक मोर्स टेपर्ड होल को रिमिंग क्या होता है, रिमीनिंग जो होता है, रिमीनिंग करने के लिए किस रीमर का उपयोग किया जाता है। तो देख सकते हैं आपके सामने चार रीमर दिए गए, इसमें से राइट रीमर का कमेंट करना कौन सा होगा। तो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर जल्दी से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएंगे option number D is right answer. इसको हम क्या बोलेंगे, समानांतर शैंक के साथ सॉकेट रीमर का यूज़ करेंगे। मतलब आंतरिक जो मैट्रिक जो होता है मोर्स टेपर्ड होल को रिमेनिंग करने के लिए किस रीमर का उपयोग करेंगे, समानांतर शैंक के साथ सॉकेट रीमर का यूज़ करेंगे। अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन को दिया, क्वेश्चन में दिया गया इस रीमर का नाम बताएं। जैसे कि आपको सामने चित्र में एक रीमर दिया गया, इसका नाम कमेंट करना और आपकी एग्जाम के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। चार ऑप्शन से सभी कमेंट करें इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer. इस रीमर को बोलते हैं हैंड रीमर बोलते हैं। तो दोस्तों आज की क्लास हम ही एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और नए क्वेश्चन के साथ। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। अगर चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऑल पर घंटी को प्रेस करना, जिससे नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके। अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।